कभी सोचता हूँ।
सजन कर ले जतन कुछ कर ले।
एक ऋतु आए एक ऋतु जाए।
जाने मन कहलाएगा।
क्या
आपका क्या होगा जनाबे आली।
फूलवती का गजराना पहना हो।
लोग कहते हैं मैं शराबी हूँ।
जान बुलबुल की है गुलसिता के लिए। मेरा जालम मेरा साजन मेरा साजन मेरा बालम।
filmy kisse by rakesh में आपका स्वागत है। आज के एपिसोड में amitabh bachchan और subhash ghai की अनबन की बात करेंगे। क्यों subhash ghai और amitabh bachchan साथ में काम नहीं कर पाए? जो फिल्म शुरू हुई वो पूरी क्यों ना हो सकी? आज आपको वो सारे कारण बताएंगे। amitabh bachchan की पहली फिल्म थी सात हिंदुस्तानी, जो 1969 में आई। फिल्म ख्वाजा अहमद अब्बास ने बनाई थी। उसमें जलाल आगा भी काम कर रहे थे। subhash ghai ने एक प्रोग्राम में बताया था कि उन्हीं दिनों जलाल आगा ने ये बात बताई थी कि एक नया लड़का आया है, लंबा है, बहुत ही अच्छी आवाज़ है उसकी, उसे देखकर ऐसा लगता है इंडस्ट्री में एक नया एरा शुरू होने वाला है। समय गुजरा, कई सारी असफल फिल्मों से होते हुए amitabh अपने सही मुकाम पर पहुंच गए। तब तक subhash ghai ठीक से तय भी नहीं कर पाए थे कि उन्हें एक्टिंग करनी है, राइटिंग करनी है या डायरेक्शन करनी है। फिर subhash ghai को भी वो रास्ता नजर आया जो उन्हें एक नामी निर्देशक बनाने वाला था। 1976 में subhash ghai की एज डायरेक्टर पहली फिल्म आई कालीचरण। फिल्म की सफलता ने subhash ghai को उनके करियर का सही रास्ता दिखा दिया। फिर 1978 से हर साल subhash ghai की एक फिल्म आने लगी। 1978 में विश्वनाथ, 1979 में गौतम गोविंदा, 1980 में कर्ज, 1981 में क्रोधी, 1982 में विधाता, 1983 में हीरो। हीरो ऐसी फिल्म थी जिसने सही मायने में subhash ghai को एक बड़े निर्देशक के रूप में पॉपुलर कर दिया। ये subhash ghai की तब तक की बनी फिल्मों में सबसे ज़्यादा कामयाब रही। 1984 में उनकी कोई फिल्म नहीं आई। 1985 में आई मेरी जंग, फिर 1986 में आई कर्मा। इस फिल्म ने subhash ghai को टॉप डायरेक्टर बना दिया। अब subhash ghai का कॉन्फिडेंस लेवल पूरे पीक पर था।
ऐसे में subhash ghai ने एक और बड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया। amitabh bachchan के साथ एक फिल्म शुरू की। amitabh bachchan की स्टार वैल्यू क्या थी ये सब आप जानते हैं। subhash ghai के साथ उस फिल्म में जॉइंट प्रोड्यूसर थे हबीब नडियाडवाला। फिल्म का नाम रखा गया देवा। amitabh के साथ थे राजकुमार, मीनाक्षी शेषाद्री, शम्मी कपूर, ईला अरुण। म्यूजिक था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का। यह एक एक्शन इमोशनल ड्रामा थी। इसमें amitabh bachchan एक डाकू का रोल निभा रहे थे। 24 जनवरी 1987 को धूमधाम से इस फिल्म का मुहूर्त हुआ और मुहूर्त क्लैप दिया dilip kumar ने। फिल्म की शूटिंग शुरू हुई और करीब एक हफ्ते तक सब कुछ ठीक-ठाक चलता रहा। फिर आया एक बड़े डायरेक्टर और एक बड़े एक्टर का ईगो आमने सामने। बताया जाता है कि एक दिन शूटिंग के समय जब ब्रेक था तो amitabh आगे की स्क्रिप्ट पढ़ रहे थे। स्क्रिप्ट को लेकर amitabh कुछ डिस्कस करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपने सहायक से कहा कि वह जाकर subhash ghai को बुला लाए। सहायक ने यह बात subhash ghai के रूम में जाकर उनसे कही तो subhash ghai ने कहा कि amitabh bachchan से कहें अगर कुछ डिस्कस करना है तो यहाँ मेरे पास आकर बात कर सकते हैं। सहायक ने यही बात amitabh से जाकर कह दी। यह सुनकर amitabh उठे और सीधा घर चले गए। subhash ghai को यह पता चला तो उन्होंने कुछ नहीं कहा। अगली सुबह भी सेट लगा रहा पर amitabh शूटिंग के लिए नहीं पहुंचे। subhash ghai ने उन्हें फ़ोन भी नहीं किया और कई दिन इंतज़ार करने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला के अनाउंस कर दिया कि एक्टर डायरेक्टर के बीच क्रिएटिव डिफरेंसेस की वजह से देवा अब नहीं बन रही है। इस तरह यह फिल्म बंद हो गई। इसके अलावा कुछ और बातें भी सामने आती हैं। यह भी सुनने में आया कि subhash ghai ने कहा था कि amitabh प्रोफेशनली बिहेव नहीं कर रहे थे, सेट पर देर से आते थे और कहते थे उनकी तबीयत खराब चल रही है, आज का काम किसी और दिन ज़्यादा देर तक शूट करके बैलेंस कर दूंगा, पर ऐसा नहीं कर पा रहे थे। amitabh सच में बीमार चल रहे थे, ये बात subhash ghai भी देख पा रहे थे। एक दिन जॉइंट प्रोड्यूसर हबीब नडियाडवाला ने subhash ghai को कॉल किया और वो subhash ghai पर जोर से चिल्लाए कि amitabh की तबीयत ठीक नहीं है और तुम उनसे काम करवाए जा रहे हो। ये बात subhash ghai को बुरी लगी। amitabh से बात करनी होती थी तो amitabh के सेक्रेटरी शीतल जैन से बात करनी पड़ती थी। ये बात subhash ghai को इरिटेट कर रही थी। subhash ghai का कहना था कि मुझे डायरेक्टली amitabh से बात करनी है। कई बार amitabh के बिहाफ पर हबीब नडियाडवाला subhash ghai से बात करते थे। ये बात subhash ghai को और भी बुरी लगती थी। subhash ghai ने यह भी कहा था कि amitabh ने कुछ डेट्स कैंसिल कर दी थी, वही डेट्स उन्होंने दूसरे प्रोड्यूसर्स को दे दी थी। subhash ghai चाहते थे कि बातचीत ट्रांसपेरेंट हो, आमने सामने हो। कभी सेक्रेटरी कभी जॉइंट प्रोड्यूसर amitabh की तरफ से बात करते थे। ऐसे में एक्टर और डायरेक्टर का रिश्ता बेहतर कैसे हो सकता था।
एक्टर डायरेक्टर के बीच फासला subhash ghai को बहुत परेशान कर रहा था। कहते हैं subhash ghai मद्रास चले गए, जहां amitabh शहंशाह की शूटिंग कर रहे थे, और वहां जाकर amitabh को बताया कि मैं फिल्म बंद कर रहा हूं। amitabh को लगा subhash ghai बोफोर्स स्कैंडल की वजह से फिल्म बंद कर रहे हैं। subhash ghai ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, इस फिल्म को लेकर जो स्ट्रेस मुझे हो रहा है वो मैं हैंडल नहीं कर पा रहा हूं। बात यह भी हो रही थी कि amitabh को subhash ghai का काम करने का तरीका पसंद नहीं था और सेट पर subhash ghai का एटीट्यूड पसंद नहीं था। इसके साथ-साथ ये बात भी सामने आई कि बोनी कपूर subhash ghai को बार-बार कह रहे थे कि amitabh वाली फिल्म बहुत महंगी साबित होगी, उतना प्रॉफिट नहीं दे पाएगी, उसकी जगह अनिल कपूर को लेकर फिल्म शुरू करो जो कम पैसे में बनेगी और ज़्यादा पैसा कमा कर देगी। ये बात राम लखन से जुड़ी है। फाइनली हुआ वही जो बोनी कपूर ने कहा था। subhash ghai ने देवा बंद करके राम लखन शुरू कर दी और उसकी सफलता ने subhash ghai को देवा कंप्लीट ना होने का दुख भुला दिया। गुजरते समय के साथ amitabh और subhash ghai का रिश्ता भी नॉर्मल हो गया। उनका मिलना जुलना नॉर्मल बात हो गई, पर दोनों एक दूसरे के साथ फिल्म नहीं कर पाए। कुछ साल बाद subhash ghai ने मीडिया से बात करते समय यह भी कहा था कि मेरा बिहेवियर थोड़ा गुस्सैल था, मैं अगर अपने गुस्से पर काबू रख लेता तो देवा बन सकती थी। मुझे हर काम जल्दी जल्दी चाहिए था, मेरे अंदर पेशेंस नहीं थी। एपिसोड में दी गई मैक्सिमम इंफॉर्मेशन IMDb पर राम लखन के ट्रिविया पेज से ली गई है। एपिसोड लाइक ज़रूर कीजिए। हमारे जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल पर क्लिक कीजिए। एपिसोड लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you so much for watching.